दिन दहाड़े, तो आपकी सिक्योरिटी कहाँ सोई हुई थी, आपका सिस्टम कहाँ सोया था, आपकी इंटेलिजेंस कहाँ सोई हुई थी? थोड़ी सी शर्म है दिलबाग सिंह जी, रिज़ाइन कर दीजिए अपनी पोस्ट से।
कश्मीर घाटी में सिविलियंस की किलिंग होती है, हालांकि कुछ ही दिनों के अंदर अंदर आर्मी, सीआरपीएफ, Jammu Kashmir पुलिस जो ऑपरेशंस करती है उसमें आतंकियों को पकड़ा भी जाता है, एक आतंक एक आतंकी एनकाउंटर में मारा भी जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी जो फेयर इस समय जो लोग कश्मीर घाटी में रह रहे हैं उनके अंदर आ चुका है इन किलिंग्स होने के बाद, और साथ ही में एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर जो सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिर पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद जब दो साल तक इस हद तक, इस लेवल तक जो है ऐसी किलिंग्स देखने को नहीं मिली, तो अचानक से ये क्यों होना शुरू हो गई? क्या सिक्योरिटी लैप्सेस कारण थे या जो ढील एडमिनिस्ट्रेशन ने बरती वो एक कारण था? इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ हैं यंग लॉयर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट नितिन बख्शी। नितिन, सबसे पहले तो यही कि काफ़ी अनफॉर्चुनेट है ये जो किलिंग्स हुई और जो नंबर देखने को मिला इस बार बहुत सरप्राइजिंग था हर एक व्यक्ति के लिए, बहुत ट्रैजिक था हर एक के लिए कि दो ही दिनों के अंदर अंदर पांच लोगों की हत्या हो जाना, और जब एक दिन में तीन इंसिडेंट्स हुए तो उसके बाद लगा ये था कि सिक्योरिटी सिचुएशन इतनी स्ट्रांग कर दी जाएगी कि इंसिडेंट रिपीट नहीं होगा, लेकिन उसके बाद भी इंसिडेंट रिपीट हुआ। तो आप क्या समझते हैं कि यहाँ पर क्या सिक्योरिटी में कहीं पर कमी थी या फिर जिस तरीके से इन जो अटैक्स को पहले ही प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता वो एक कारण था कि आतंकी जो हैं वो अपनी जो टैक्टिक्स हैं वो बदलते रहते हैं, तो हर एक चीज़ जो है वो प्रिडिक्ट नहीं की जा सकती?
पल्लवी मैम, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका और हमारे रिस्पेक्टेड जर्नलिस्ट साहब हाशमी साहब का, जुनैद हाशमी सर का, जिनने मुझे अपने चैनल पे, प्लेटफॉर्म पे एक मौका दिया बोलने का। तो मैम, मैं कड़े शब्दों में इस चीज़ की पहले निंदा और आलोचना करूंगा कि बातें दिल्ली से लेके गवर्नर हाउस जम्मू तक बहुत बड़ी बड़ी की जाती है। अमित शाह हो, मोदी जी हो या हमारे मनोज सिन्हा जी हो, बातें इनकी बहुत बड़ी बड़ी है, सिलेक्टिव लोगों से मिलते हैं। सिलेक्टिव लोगों को छोड़ के तो जो बाकी हैं वो सब एंटी नेशनलिस्ट हैं इनकी डिक्शनरी के अंदर, और इनके इंसाइक्लोपीडियाज खोलो तो उसमें तो सबसे बड़े देशद्रोही हैं। मगर यहाँ आम आदमी को मैं तो कहता हूँ इतनी बुरी मौत मारा जा रहा है कि उसका अंदेशा भी नहीं किया जा सकता। आप सिक्योरिटी लैप्सेस की बात कर रहे हैं मैम, इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स हुआ कि एक माइनॉरिटीज़ के ऊपर कश्मीर के अंदर अटैक हुआ, जिनको क्लेम करती है मनोज सिन्हा जी, अमित शाह जी, मोदी जी की इनको हम रीसेटल करेंगे वादी के अंदर। और DGP Dilbagh Singh, जो आज मेन मुद्दा जिन पे मैं बोलना चाहता हूँ, जो कहते हैं कि सिक्योरिटी सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, terrorist have been eliminated, terrorism ख़त्म हो चुका है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ डीजीपी साहब को कि नींद से जाग जाइए दिलबाग सिंह जी, आप शायद सपना देख रहे हैं, वो भी दिन में।
आप सपनों से बाहर आ जाइए, हकीकत कुछ और है। कश्मीर के अंदर माइनॉरिटी सेफ नहीं है। दो दिन में, तीन दिन में इतनी किलिंग्स हो रही है, इतनी निर्भयता से बिना किसी खौफ के एक स्कूल के अंदर एक ग्रुप घुसता है और माइनॉरिटीज़ को आइडेंटिफाई करके उनको बाहर की एक तरफ करके गोली गोलियां मारी जाती है दिन दहाड़े। तो आपकी सिक्योरिटी कहाँ सोई हुई थी? आपका सिस्टम कहाँ सोया था? आपकी इंटेलिजेंस कहाँ सोई हुई थी? थोड़ी सी शर्म है दिलबाग सिंह जी, रिज़ाइन कर दीजिए अपनी पोस्ट से। पोस्टें आती जाती रहती है, इंसान के अंदर एक सिंसेरिटी होनी चाहिए पल्लवी मैम कि ये पोस्टें तो आ, इंसानी जान से बढ़ के नहीं। आपकी डीजीपी शिप के अंदर, आपके बड़े बड़े क्लेम्स के अंदर मासूमों की जान गई है, हिंदुओं और सिखों के ऊपर वहाँ अत्याचार हो रहा है, कश्मीरी पंडितों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, जो एम्प्लॉयज़ हैं वो वहाँ से वादी छोड़ के भाग के आए और आप अभी भी कुर्सी पे बैठे हैं, तो कुछ शर्म कीजिए। आपकी सिक्योरिटी में लैप्स ही लैप्स है। बात इन तीनों की नहीं करेंगे हम, 2019 पुलवामा अटैक की बात करेंगे। फौजियों की कार्रवाई के ऊपर अटैक होता है, वहाँ से सिलसिला शुरू होता है। एक छोटा सा लड़का सफारी के अंदर साढ़े तीन सौ किलो आरडीएक्स लेके गया, तो आपकी एजेंसीज कहाँ सोई हुई थी? आपका सिस्टम कहाँ सोया हुआ था? मन की बात, आवाम की बात, बहुत बड़ी बड़ी बात, ये बात वो बात, मगर ग्राउंड पे क्या कुछ भी नहीं।
इस समय आप क्या समझते हैं कि जिस तरीके से एक नॉन लोकल स्ट्रीट वेंडर को टारगेट किया गया, माइनॉरिटीज़ को टारगेट किया गया, क्या कश्मीरी पंडित कम्युनिटी की रिसेटलमेंट जिसके दावे किए जा रहे हैं, क्या पॉसिबल हो पाएगी आज के बाद? क्या वो कॉन्फिडेंस इंस्टिल किया जा सकता है उस माइनॉरिटी कम्युनिटी में दोबारा से कि ये इंसिडेंट जो है वो एक बार हो गया, ऐसा कभी रिपीट दोबारा हम कोशिश करेंगे कि ना हो?
पल्लवी मैम, मौजूदा सरकार और मौजूदा पुलिस और सिविल प्रशासन जो हमारे Jammu Kashmir के अंदर है, आप मैडम रिस्पेक्टेड पल्लवी मैम, आप पॉसिबिलिटी की बात करते हैं, मैं तो कहता हूँ प्रोबेबिलिटी भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है कि ऐसे सिचुएशंस के अंदर जहाँ बिंद्रू साहब, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कश्मीर घाटी को दे दी, उधर के लोगों को दे दी, अगर उनके साथ ये हो सकता है तो एक आम कश्मीरी पंडित, कश्मीरी हिंदू या यूपी, बिहार या दिल्ली या देश के अन्य कोनों से आए हुए लोग जो वहाँ सेटल होना चाहते हो, वो तो सोच भी नहीं सकते हैं ऐसे सिक्योरिटी सिनेरियो के अंदर जहाँ पे हमारी पुलिस सोई हुई है, वो पता नहीं कौन से सपने देख रही है और यहाँ लोगों को मारा जा रहा है। सबसे पहले तो DGP Dilbagh Singh को उनकी इस ना नाकाबिलियत के लिए उस पोस्ट से हटा देना चाहिए और उनके ऊपर एक हाई लेवल इंक्वायरी होनी चाहिए कि एस एच ओज यहाँ रोज़ दिन दिहाड़े चेंज हो रहे, कभी इधर कभी उधर, वही फेसेस फिर से रिपीट हो रहे हैं। उस चीज़ के खिलाफ एक इंक्वायरी होनी चाहिए। क्या
लेकिन क्या आपको लगता है उनके रिज़ाइन कर देने से कोई बड़ा बदलाव आएगा? क्योंकि मामला तो इंटेलिजेंस इनपुट्स का है मामला, और ऐसे अनप्रिडिक्टेबल अटैक्स के लिए, क्योंकि गरिला वॉरफेयर में तो एक एज जो आतंकियों के पास है वो यही है कि वो अटैक कब करेंगे, कहाँ करेंगे, कोई राह चलता आदमी किसे गोली मार देगा किसी को मालूम नहीं है।
पल्लवी मैम, बात वही है, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज है, आईबी है, सीआईडी है, और भी बड़े बड़े इन्होंने अपने ये सिस्टम जो बना रखे हैं, फिर इस ताम जाम का फ़ायदा क्या है? आवाम का, आपका मेरा पैसा टैक्स में जा रहा है, इनकी, इनके घर के अंदर इनके इतने खर्चे हो रहे हैं, इनकी फैमिलीज़ पे आवाम का पैसा खर्च हो रहा है, सिस्टम के ऊपर खर्च हो रहा है, गाड़ियाँ, तेल, वो ये, जब इतना खर्चा करके भी हम लोग इनसिक्योर हैं तो फ़ायदा क्या है इस खर्चे का? ऐसे नाकाबिल लोगों को इन पोस्टों से उतार देना चाहिए और काबिल लोगों को जिनकी अच्छी तरह एक स्क्रूटिनी हो पहले, और उनके ऊपर सबसे पहले एक, मैं कहता हूँ एक रिसर्च हो कि ये लोग इस पोस्ट के काबिल भी है कि नहीं। ऐसे नालायक और नाकाबिल लोगों को पोस्टों पर बिठा के हम लोगों की जानों के साथ खेला जा रहा है। जिसके घर का सदस्य गया मैम, दुख वही जान सकता है। हम तो एक कल्पना कर सकते हैं मगर दुख वही जान सकता है। मगर उस, उसका ये नुकसान कैसे हुआ? इनकी नाकाबिलियत की वजह से हुआ। तो मोदी जी, आपसे इस चैनल the straight line के माध्यम से आप तक, मनोज सिन्हा जी, आप तक मैं ये आवाज़ पहुंचाना चाहता हूं कि माइनॉरिटीज़ को वहां पे बचाइए। अपने सिस्टम को क्रिस्टलाइज करने की ज़रूरत है आपको, कि आपको ये भी नहीं पता कि आपके नीचे जो काम कर रहे हैं वो काम सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। और अगर कुछ विजिलेंट लोग उनको असिस्ट करना चाहते हैं, उनको कुछ बताना चाहते हैं, उन्होंने कानों में रूह क्यों डाली हुई, वो सुनते नहीं चाहते आम लोगों को। बस यही मेरी आपके चैनल के माध्यम के द्वारा प्रशासन और सरकार तक गुहार है।
माइनॉरिटीज़ की सेफ्टी और रिसेटलमेंट के लिए क्या आप समझते हैं कि वे आउट क्या हो सकता है? जिस तरीके से अलग अलग प्रपोजल्स दिए जाते हैं, क्या पॉसिबिलिटी है कि कश्मीर में कॉलोनीज़ बनाकर, जो सिक्योर्ड कॉलोनीज़ हों, वहाँ पर कश्मीरी पंडित को रिसेटल किया जाए, या वहाँ पर कश्मीर में ही एक एक स्पेसिफिक रीजन जो है उसे अलग से कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के लिए, माइनॉरिटीज़ के लिए वहाँ पर रख दिया जाए, क्या ये पॉसिबिलिटी है? या फिर आप भी चाहते हैं कि अगर रिसेटलमेंट हो तो रिसेटलमेंट उस तरीके से हो कि पहले जिस तरीके से नाइन्टी से पहले कश्मीरी पंडित्स हों, कश्मीरी मुस्लिम्स हों, जितने भी कश्मीर के रहने वाले लोग हैं, जैसे वो मिलजुल कर रह रहे थे, वो मिलजुल कर रहना ही रिसेटलमेंट का एक इंडिकेटर होगा। ये सेपरेट कॉलोनी बनाकर या सेपरेट कंसनट्रेटेड जो कॉलोनीज़ होंगी या रीजन्स होंगे, वहाँ पर रिसेटलमेंट जो है वो रिसेटलमेंट नहीं मानी जा सकती।
देखिए मैम, जहां आप रीसेटलमेंट की बात करते हैं, ये ऐसा पहलू है कि एक पेड़ को जड़ों से निकाल दिया गया है, उसको उसी जड़ों पे वापस लगाना है, समय लगेगा उसमें। हमें उस कल्चर में फिर से जाने के लिए हमारे बच्चे जो तीस पैंतीस साल वहाँ से बाहर हैं, कश्मीरी पंडित कौम के और कश्मीरी हिंदू जो बाकी भी वहाँ रहते थे या बाहर के आके, समय उसमें लगेगा। मगर सबसे पहले प्रशासन को हमें वहाँ अलग रहने से या मिलके रहने से मतलब नहीं है, मतलब है कि वहाँ पे हमें सिक्योर और सिक्योरिटी कैसे मिलेगी और सिक्योर फीलिंग कैसे आएगी, उस पर ये प्रशासन क्या कर रहा है। सिर्फ आप डल गेट पे झंडा लगाने से या लाइटें लगाने से राष्ट्रवाद लोगों को दिखावा नहीं करना है, उसको करके भी दिखाना है। ऑर्डर करना बड़ी बात नहीं, उसको एग्जीक्यूट करना, इंप्लीमेंट करना बड़ी बात है। वो इस प्रशासन को पहले देखना है कि बीमारी है कहाँ पे।
किस जड़ में बीमारी है, कीड़ा कहाँ पे लगा है, वो ये देख नहीं पा रहे। जब तक वो ना देखा जाए तो रीसेटलमेंट तो पॉसिबल ही नहीं है मैम।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना, इनका कहना है कि कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के रिसेटलमेंट से पहले ज़रूरी है कि वो सेफ़ और सिक्योर एनवायरनमेंट उन्हें दिया जाए, जिस सेफ़ और सिक्योर एनवायरनमेंट में वो खुद रीसेटलमेंट के बारे में सोच सकें। इस समय जो माहौल कश्मीर घाटी में है, उसमें जो डर का माहौल बना हुआ है, देखने को यही मिल रहा है कि जो कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के लोग कश्मीर घाटी में रह भी रहे हैं, वो भी अब ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या हमारा भी यहाँ से चले जाना बेहतर है।